आज नवरात्रि का पहला दिन है। मैंने sabudana और मूंगफली की एक ऐसी रेसिपी बनाई, मेरे बच्चों ने खाया तो बोला कि मम्मा हम भी व्रत करेंगे, तो उन्होंने भी स्टार्ट कर दिया व्रत। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाना है। samya's cooking diary में आप लोगों का स्वागत है। तो सबसे पहले आपको कच्चा sabudana लेना है, बिना भिगोए, बस एक कढ़ाई में डालना है एक कप, उसके अंदर दो लाल मिर्च पाउडर और आधा कप यहाँ कच्ची मूंगफली। तीनों चीज़ों को लो फ्लेम पे भूनना है। बहुत ही जल्दी और बहुत अच्छे से भून जाता है। आप तीनों चीज़ों को अलग अलग भी भून सकते हैं, पर मैं यहाँ पे टाइम को बचा रही हूँ इसीलिए इस तरह से भून रही हूँ। बहुत आसानी से भून जाता है फ्रेंड्स, अलग भूनने की ज़रूरत नहीं है। जब सारी चीज़ें भून गई तो मैं इसमें से जो मिर्ची है और थोड़ा बहुत मूंगफली यहाँ अलग कर लूँगी, बाकी उसी में मूंगफली को रहने दूँगी। इसी बीच में मेरी बेटी आई, बोली कि मम्मा चाय पी लो, ऐसे ही खेलने में, उसमें चाय नहीं था, बस ऐसे ही, तो मैंने कहा लो पी लिया बेटा। मैं जब किचन में खाना बनाती हूँ तो वो भी अलग से बर्तन लेके खेलती है। बस यहाँ पे एक जार लेंगे और यहाँ मैंने एक टमाटर, दो से तीन हरी मिर्ची और हरा धनिया डाला है। उसके बाद यहाँ डालेंगे जो हमने मूंगफली को निकाला था एक टेबल स्पून के करीब, उसको डाल दिया है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा टेबल स्पून जीरा। बस बिना पानी का यहाँ पीसना है, पानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने टमाटर डाला है, इसीलिए पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। हमारी अच्छी सी टेस्टी सी चटनी बनके तो तैयार है। बस आपको ये वीडियो कैसी लग रही है और आप ये बनाएंगे कि नहीं और बनाए हैं कि नहीं, ज़रूर कमेंट करें। बस हम एक जार लेंगे, जार के अंदर जो हमने मूंगफली और sabudana को भुना था उसको डाल देंगे। ठंडा हो जाए तब पीसना है हमें, और पीसना है तो ध्यान रखना है आपको एकदम फाइन सा पाउडर तैयार करना है। ध्यान रहे ठंडा होने के बाद ही पीसे। फाइन सा पाउडर बहुत ही आसानी से हो जाता है, क्योंकि जब आप भून लेंगे चीज़ें ना तो बहुत ही आसानी से होता है। बिना भुने आप पीसेंगे ना तो वो सही से नहीं पीस पाता, इसीलिए भूनना बहुत ज़रूरी है। बस हमने एक बड़ा बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है यहाँ पे। और अब क्या करेंगे, उसी जार में हमें उसी जार को लेना है, उसके अंदर दो सूखी खड़ी मिर्च जो हमने भुना था, उसके बाद एक इंच के करीब अदरक और यहाँ ले रही हूँ कच्चा आलू। फ्रेंड्स आपको समझ आ रहा होगा, नहीं समझ आ रहा हो वीडियो तो आप ज़रूर कमेंट करें, मैं और अच्छे से कोशिश करूँगी समझाने की। और बिना पानी का हमें इसको पीस लेना है। देखिए पानी यहाँ नहीं डालना है क्योंकि आलू में पानी होता है। और जो हमने आलू पीसा उसको इसके अंदर डाल देंगे जो sabudane का पाउडर है, और थोड़ा सा पानी डालेंगे जो जार में लगा था। और जो हमने चटनी बनाई थी आधा टेबल स्पून डाल देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पे नमक मैं सादा नहीं ले रही हूँ फ्रेंड्स, सेंधा नमक है, व्रत में सेंधा नमक ही खाते हैं इसीलिए पहले भी नमक बोला है पर मैंने यहाँ पे सेंधा नमक का यूज किया है।
फिर उसके बाद हरा धनिया डाल के और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए यहाँ पे अच्छा से मिक्स करना है। sabudana क्या है ना, पानी को बहुत ज़्यादा सोखता है, तो इसीलिए आपको एक साथ नहीं डालना है। तो यहाँ पे एक गाढ़ा सा तो नहीं, इसको लूज सा पेस्ट बनाना है। गाढ़ा हो जाए तो आपको फिर से पानी मिला लेना है। तो देखिए इस तरह से हमें पतला सा, ज़्यादा पतला तो नहीं है, इतना हमें पतला करना है कि हाथों में आ जाए और एक लड्डू सा बन जाए, वैसा हमें पेस्ट तैयार करना है। देखिए इस तरह से। और हमें यहाँ पे मोटे तले की बर्तन लेना है। आप तवे पे भी लोहे का बना सकते हैं, बस ध्यान रखना है आपको अच्छा गरम लोहा तवा करना है और तेल डालना है, धुएंदार गरम होना चाहिए लोहा तवा। उसके बाद अच्छे से बन जाएगा उस पर भी। और यहाँ मैं नॉन स्टिक ले रही हूँ, थोड़ा सा तेल डाला है, इसकी जगह आप घी ले सकते हैं। बस हाथों से फैला के हल्का सा पानी लगा के फैलाए ताकि आसानी से हो जाए। आप चम्मच से भी फैला सकते हैं। और ढक के एक साइड में यहाँ पकाया है और दूसरी साइड पलटते समय हमें ढकना नहीं है। और देखिए दोनों साइड से जब ये क्रिस्पी हो जाएगा फ्रेंड्स, ये ठंडा होने के बाद भी इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है, मेरी गारंटी है। आप एक बार ये बना लिए ना तो आप बिना व्रत के भी ये बना के खाएंगे। तो इस तरह से मैं दही और चटनी के साथ यहाँ सर्व कर रही हूँ। मेरे बच्चे और मेरे हस्बैंड को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। वीडियो कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, और नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, और फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप FOLLOW ज़रूर करें। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार हो गया है। नेक्स्ट वीडियो आप लोग बताइए मैं क्या बनाऊँ, कमेंट ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय बाय।